गुद मॉर्निंग क्लास फिफ्ट इस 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 टी क्लास और आई मोची टीचर नूर अनसारी देखिए यह आपका फर्स चेप्टर था दे गलोब हम लोग यादा पहले ही पढ़ चुके थे याद है आपको शेप अफ दी अर्थ हम लोग पढ़ चुके थे अब हम इसके आगे का continue करेंगे दे गलोब तो हम लोग को क्या पढ़ना है दे गलोब बेटा जिनोंने बुक्स नहीं लिये बच्चों जल्दी जल्दी अपनी बुक्स ले लो ताकि हमारे साथ study continue कर सको है ना और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि आपको जो भी हम वीडियो डाले वह आप तक सबसे पहले पहुंचे ठीक है चलो अपने अपनी बुक्स ओपन कर लो फटर फटर से देखो देखो देगलोब अगलोब हम लोग पढ़ने वाले हैं और देटर प्टान थावा only हैं ग्लोब किया है हमारी अर्थ का एक स्मोल मोडल है अर्थ इस ए सो बिग जार हुआ है तो फोली इसन ब्रपार्बिल्प शकमाह उस्हाहिए सौनरज च्हाहार थिए पुल्यन नहीं सक्ते हैं So we take the help of our globe इसलिए हम लोग एक globe की सहायता लेते हैं किसलिए? इसे नापने के लिए है ना अपनी अर्थ को देखने के लिए A globe shows us the shape and the location of the continents and the location of the countries and the location of important cities है ना Globe किसलिए हम use करते हैं? शेप को जानने के लिए इसके और location जानने के लिए continents की location हो या countries की location हो या important cities की location हो इसमें globe में हम यह सब आसानी से देख सकते हैं है ना? देखा है कभी globe? नहीं? तो देख लेना offices बगएरा में रखा होता है school में भी रखा होता है नहीं कुछ लोगों के घर में भी होता है है ना? चलो देखो आगे we can easily scale the distance between various places on the earth using a globe globe की सहायता से हम भिन भिन मतलब देशों की दूर दूर जगों की क्या कर सकते हैं? दूरी को देख सकते हैं ना आप सकते हैं easily scale the distance between various places on the earth using a globe globe की सहायता से we can only see half the globe at one time एक समय में हम globe का आदा हिस्सा ही देख सकते हैं क्योंकि ये तो circle में बना है देख रहे हो ना? circle में बना हमारे सामने आदा ही तो है ये है ना? जब हम इसको गुमाएंगे तब हम इसका पीछे का पार्ट देख पाएंगे तो ये कह रहा है कि we can only see half the globe at one time एक समय में हम इसका half ही देख सकते हैं however we can turn the globe around to see the other one दूसरा half देखने के लिए में क्या करना होगा? globe को turn करना होगा इसके पास एक जो लाइन जाती है this line is called the axis यही लाइन क्या होती है? axis कहलाती है the axis is not straight axis कैसी होती है? straight नहीं होती है it is tilted at an angle of 23 1 oblique 2 degree है ना? 1 and half देखो 23 1 and half degree ठीक है? यह इस पे क्या करती है? एक straight line नहीं होती है और यह किस पे बनी होती है? 23 1 and half degree के angle पे यह बनी होती है the earth constantly rotates earth जो है क्या करता है? rotate होता है पता है ना? आपको भूमता रहता है all turn around its axis of rotation है ना? जब वो चक्कर लगाती है तो किस पे लगाती? इसी पे तो लगाती है ना? अपनी axis पे याद है आपको? आब आगे देखो north pole and south pole look at the end points of the globe globe की end point को देखो अब end point कहा है? मैं बताती हूँ the point at the top end of the globe is called the north pole देखो north pole जो है यह देखो north pole देखो आपका तो यह क्या है आपका? यह end है, ending point इसी को बोलते है look at the ending point of the globe यह globe का क्या है? ending point है और यह नीचे का ending point है तो यह जो है north pole है यह north pole का ending point है और यह south pole अभी आगे देखें, हम लोग पढ़ेंगे north pole and the point at the bottom देखो top का जो है वो north pole कहलाता है and the point at the bottom is called the south pole और जो bottom का ending point है वो south pole कहलाता है समझ में आया, जो top का है end point वो north pole कहलाता है और जो bottom का end point है वो south pole कहलाता है मने top मने उपर, bottom मने नीचे पता है ना इतना उसके बाद the imaginary line exactly in the middle of the two poles is called the equator अब देखो इसमें एक imaginary line होती है imagine मने पता है imagine करना पताब कलपना करना तो इसमें एक कलपनिक line होती है कहां पर? बिल्कुल exactly बीचो बीच middle of the two poles दोनों poles के बीचो बीच एक line होती है जिसे imaginary line कहते है वो क्या होती है? वो equator होती है this is called equator called the equator the equator divides the globe into two equal halves equator का का काम क्या है? दोनों parts को equally half-half में divide कर देना दोनों हिस्सों को पताब ऐसे कहें simple words में तो क्या करना है globe को आदे हिस्से में बाठ देना equator क्या करता है? आदे हिस्से में अर्थ को बाठ देता है आदा नीचे आदा उपर है न? half equally half बराबर से half called the hemisphere जो क्या कहलाता है? hemisphere कहलाता है to the north of the equator is the northern hemisphere देखो north की तरफ जो है हिस्सा वो northern hemisphere कहलाएगा and the other towards the south is the southern hemisphere और जो south की तरफ है वो क्या कहलाएगा? southern hemisphere ठीक है? अब आगे बढ़ते हैं latitudes है न? latitudes में देखो there are imaginary circle on both side of the equator equator के दोनों तरफ क्या है? बताया था न? एक imaginary line है imaginary circle है तो there are circumferences keep on diminishing with their distance from equator है न? तो उनकी परिदी बराबर से अपनी दूरी के साथ कम होती रहती है their circumferences keep on diminishing with their distance from equator equator से जो है उनकी परिदी बराबर से अपनी दूरी के साथ कम होती जाती है कैसे? these circles are called latitude यही circle जो अब क्या कहलाता है? latitudes कहलाता है these circles are called latitude these latitudes are parallel parallel and equidistant from one another अब देखो these latitudes जो है latitude बताये थे न वो क्या है? parallel है अब parallel means क्या होता है? parallel means होता है जो lines यह जो देखो इसमें यह वाली lines देख रहे हो जो एक के बाद equally दूरी ते करते हुए कोई lines बनी होती है इस तरह से एक के नीचे एक एक के नीचे एक ऐसे आए और चाहे ऐसे आए एक के बाद एक एक के बाद एक मगर equal दूरी पर बनी रहती है उसे कहते हैं parallel तो parallel and equidistant बराबर distance इसे कहते हैं इसे कहते हैं parallel of latitude latitudes का parallel इसे कहते हैं the latitudes are marked from 0 degree to 90 degree अब latitude मार्ट कैसे करता है 0 degree से 90 degree the equator begin to 0 degree the degree of latitude is followed by the north and the south poles देखो the latitude are marked from 0 degree to 90 degree latitude कैसे marks करती है 0 degree से 90 degree है ना the equator begin equator कहा से begin होता है 0 degree से the degree of latitude is followed by the north and the south कहा चलती किदर की तरफ है या तो north की तरफ जाएगी और north वाली north की तरफ जाएगी south वाली south की तरफ जाएगी the north pole is at 90 degree north है ना north pole जो क्या है 90 degree north की तरफ है and the south pole is at 90 degree south देखो north वाला north की तरफ है 90 degree और south वाला south की तरफ 90 degree देख रहे हो 90 degree of latitude in the northern hemisphere है ना 90 degrees of latitude in all the southern hemisphere मतलब वही southern hemisphere में इधर आएगा तो भी 90 degree होगा और उपर जाएगा तो भी 90 degree होगा है ना and there is zero latitude that is the equator और जहां पे zero latitude शुडू होती है वो क्या होता है? यह आपका equator है है ना यहीं से zero शुरू होता है ठीक अगर यह north में जाएगा तो 90 degree इधर जाएगा अगर यह south में अगर 90 degree इधर जाएगा समझ रहे हो ना that is the equator zero से जान से शुरू होता है zero degree उसे equator कहता है यह रहा equator आपका है ना all the latitudes form complete circle except the north and the south poles which are points देखो circle कहां complete होता है इसका सारे latitudes जो है all the latitudes form जो है उनका circle कहां complete होता है north and the south pole which are point यह देखो south pole यह है north pole यह है जो कि इसका क्या है point है यही इनके points है तो वही पे इनके circuit जो complete होते है the latitudes decrease the length as we move from the equator to the poles the latitude क्या करता है decrease in length as we move from the equator to the poles जब poles equator जो है poles की तरफ से चलता है तो क्या करता है decrease करता जाता है कमी कमी होती जाती है कमी कम करता जाता है thus इसलिए मतलब की इसी प्रकार the latitude of a place tells you how far north or south a place is from the equator अब इससे other than the equator यहां रुक जो अब इससे क्या पता चला इसी प्रकार हमें यह पता चला इसकी दूरी चाहे जितनी दूरी हो place tells you how far latitude जो place जहां पे latitude the place the latitude of a place latitude जो होती है जो lines होती है of the place उस जगह की वो आपको क्या बताती है how far north or south कि कितनी दूर है north में कितनी दूर पे कौन सा place पढ़ेगा और south में कितनी दूर पे कौन सा place पढ़ेगा is from the equator equator से है ना क्योंकि दो पार्ट में हम पहले ही कर चुके other than the equator and the poles there मतलब equator और poles दोनों की क्या होती है हमें दूरी पता चलती there are four other important इसके अलावा other than the equator and the poles there are four other important latitudes given below यहाँ पे और चार latitudes के नाम दिये हुए है देखो वो कौन कौन से हैं वो हैं आपके tropic tropic of cancer 23, 1.5 degree tropic of capricorn 23, 1.5 degree arctic circle 66, 1.5 degree and antarctic circle 66, 1.5 degree ठीक है अब यह आज का आपका यही पे हम लोग जो है रोकते हैं इसके आगे का longitude हम लोग अपने next section में पढ़ेंगे ठीक है तो जिन्होंने book नहीं ली है बच्चो बुक ले लो फटा फट से ताकि आगले session में यह complete करके फिर हम लोगों को exercises करनी है question answers करने है तो book is more important ना books ले लो okay class आज के लिए इतना ही goodbye class 5th